नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका shiv sir pcs class पे। जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारे इस चैनल के माध्यम से विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी करवाई जाती है, उसी क्रम में आपका lockdown programme के तहत जीएस का रिवीजन क्लास चल रहा है। तो चलिए हम देखते हैं कि आज कौन सा टॉपिक हम रिवाइज करेंगे। तो आज हम देखेंगे सामान्य विज्ञान, और सामान्य विज्ञान में हम पढ़ेंगे पादप हार्मोन के बारे में, ठीक है। तो चलिए इसके पहले कि हम आज की क्लास प्रारंभ करें, इस चैनल पर जो भी मित्र या जो भी व्यूअर चैनल पर नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हो, वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको समय से मिलता रहे, ठीक है। तो चलिए हम पढ़ते हैं पादप हार्मोन के बारे में। देखिए पादप हार्मोन के बारे में पहला पॉइंट क्या लिखा है, हार्मोन विशेष कार्बनिक यौगिक है जो पौधों की विभिन्न क्रियाओं का नियंत्रण व समन्वय करता है, ठीक। तो हार्मोन का काम क्या होता है, पौधों की विभिन्न क्रियाओं का नियंत्रण करना, ठीक। जैसे पौधों की वृद्धि, पतझड़, फल वृद्धि आदि इन हार्मोन पर नियंत्रित होते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हार्मोन के द्वारा ही नियंत्रित होती हैं, ठीक। यह बहुत ही कम मात्रा में पौधे में उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है। उस पदार्थ को फोटो हार्मोन्स या प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर कहते हैं, ठीक है। पौधों में निम्न हार्मोन पाए जाते हैं। देखिए अब आपका पौधों में कोई एक नहीं कई हार्मोन पाया जाता है, तो उसके बारे में पहले आप देख लीजिए कौन कौन हार्मोन पाया जाता है, उसके बाद हम एक एक डिस्कस करेंगे। देखिए पहला ऑक्सिन है, ऑक्सीजन नहीं है आपका, ऑक्सिन यहाँ लिख देते हैं हम। पहला हार्मोन क्या है आपका, ऑक्सिन है। दूसरा क्या है, जिबरेटिन्स है। और क्या पाया जाता है, साइटोकाइनिन हार्मोन पाया जाता है। और आपका क्या पाया जाता है, फ्लोरिजेस पाया जाता है। और ट्राउमेटिन हार्मोन होता है। और आपका है एथिलीन हार्मोन है। और एफसीसी हार्मोन है, ठीक। तो चलिए हम एक एक के बारे में पढ़ते हैं डिटेल में। पहला आपका ऑक्सिन हार्मोन, मैंने आपको बताया था कि यह ऑक्सीजन नहीं ऑक्सिन है, ठीक। तो इसके बारे में पहले देखिए, ऑक्सिन, यहाँ भी ऑक्सिन होगा। ऑक्सिन की खोज सन 1880 ईस्वी में डार्विन ने की थी। किन्होंने किया था, डार्विन ने। यह पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। इस हार्मोन का क्या काम होता है, पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करना। तो यहाँ से सीधे सीधे आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उस हार्मोन का नाम बताइए जो पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करता है, तो आप क्या कहेंगे, ऑक्सिन। ऊतकों तथा अंगों के भिन्नन में ऑक्सिन का उपयोग बागवानी में किया जाता है, ठीक। लगाई जाने वाली कलम को यदि ऑक्सिन में पहले ही डुबो दिया जाए तो जड़ें शीघ्र व अधिक निकलती हैं, ठीक। आइए, अभिषेक फलन के लिए ऑक्सिन को पुष्पन के पश्चात पौधों पर छिड़का जाता है। पत्तियों फलों के विगलन को रोकने के लिए ऑक्सिन का उपयोग किया जाता है। ऑक्सिन कलिकाओं की वृद्धि में अवरोध उत्पन्न करते हैं। ऑक्सिन हार्मोन शीर्षस्थ प्रभाविता को समाप्त करता है। यह खरपतवार को नष्ट करता है, ठीक है। तो देखिए ऑक्सिन हार्मोन के बारे में आप सब पढ़ लीजिएगा और इसका पीडीएफ हमारे Telegram channel shiv sir pcs class वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा।
अब इस ऑक्सिन हार्मोन में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीन पॉइंट है। देखिए, पहला तो आपका ऑक्सिन हार्मोन की खोज किसने की थी? 1880 में डार्विन ने। इसका काम क्या होता है? पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करना, ठीक, और आपका पत्तियों फलों के विगलन को रोकने के लिए ऑक्सिन का उपयोग ही होता है, ठीक। तो तीन पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। तो आइए हम देखते हैं हमारा अगला हार्मोन क्या होता है। अगला है आपका हार्मोन दिया गया है जिबरेटिन्स। तो जिबरेटिन्स के बारे में हम देखते हैं। जिबरेटिन्स हार्मोन की खोज किन्होंने किया था? जापानी वैज्ञानिक कुरोसावा ने 1926 में किया था, ठीक। जिब्रेला फ्लूजीकुराई नामक कवक से इस हार्मोन को प्राप्त किया जाता है। ये हार्मोन कहाँ प्राप्त कहाँ होता है, कहाँ से आपका? जिब्रेला फ्यूजीकुराई नामक कवक से। यह पादप में पौधे की मोटाई, पत्ती की फलक बढ़ाना आदि में अनेक प्रभाव पैदा करता है, ठीक। यह बौने पौधों को लंबा कर देता है, बीजों के प्रसुप्तावस्था को भंग कर देता है, यह फूल बनने में मदद करता है, यह काष्ठीय पौधों को कैम्बियम की सक्रियता को बढ़ाता है, बड़े आकार में फल तथा फूलों का उत्पादन इसकी सहायता से होता है, ठीक है। तो आपने पहला ऑक्सिन हार्मोन देख लिया, दूसरा देख लिया जिबरेटिन्स। अब आप देखेंगे साइटोकाइनिन, ठीक। तो साइटोकाइनिन की खोज कब हुआ था? 1955 में। किन्होंने किया था? मिलर ने, परंतु इसका नाम लिथाम ने दिया। मिलर ने खोज किया था साइटोकाइनिन हार्मोन की और इसको नाम किसने दिया? लिथाम ने, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। यह प्राकृतिक रूप से ऑक्सिन के साथ मिलकर काम करता है। इस हार्मोन की विशेषता क्या है? यह ऑक्सिन के साथ मिलकर काम करेगा। इनमें सबसे मुख्य पदार्थ क्या होता है? काइनेटिन। काइटिन व फिएटिन नामक केमिकल साइटोकाइनिन्स का कार्य करते हैं। यह कोशिका विभाजन को उत्प्रेरित करता है। तो इसका मुख्य कार्य क्या है? कोशिका विभाजन को उत्प्रेरित करना। तो आपका सीधे सीधे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही बनता है, साइटोकाइनिन का मुख्य कार्य क्या होता है? कोशिका विभाजन को उत्प्रेरित करना। अगला पॉइंट क्या है? कोशिका विभेदन में सहायक होता है। यह बीजों एवं तनों की कलिकाओं में प्रसुप्त ऊतकों की वृद्धि के लिए उत्प्रेरित करता है, ठीक। आइए आगे हम देखते हैं फ्लोरिजेस। फ्लोरिजेस क्या होता है? यह फूलों के खिलने में सहायक होता है, इसलिए इसे फ्लावरिंग हार्मोन कहते हैं, ठीक। ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे सीधे सीधे क्वेश्चन पूछ देगा कि फूलों में, फूलों के खिलने में कौन सा हार्मोन सहायक होता है? फ्लोरिजेस। आइए अगला हार्मोन क्या है? ट्राउमैटिन। ट्राउमैटिन क्या है? देखिए, यह एक तरह का डाई कार्बोक्सिलिक अम्ल है। इसका निर्माण घायल कोशिकाओं में होता है। यह घावों को भरने में मदद करता है। तो ट्राउकैमिन के बारे में आपने देख लिया। अगला क्या है? एथिलीन। यह गैसीय वृद्धि नियंत्रक हार्मोन है। तो एथिलीन कौन सा हार्मोन होता है? गैसीय वृद्धि नियंत्रक हार्मोन। यह फलों को पकाने में मदद करता है, ठीक। जैसा कि आप पढ़े भी हैं कि फलों को पकाने में किसका यूज किया जाता है? एथिलीन का।
रबर प्लांट में लैक्टेस के प्रवाह को प्रेरित करता है। यह पत्ती फूल के विलगन परत के निर्माण को उत्तेजित करता है। यह अधोकुंचन को नियंत्रित करने में सहायता करता है। यह फीमेल फ्लावर की संख्या में वृद्धि तथा मेल फ्लावर की संख्या में कमी करता है। ठीक है, क्या एथिलीन, एथिलीन एपिकल डोमिनेंस को स्टिमुलेट करती है। एथिलीन को बर्ग ने उन्नीस सौ बासठ में हार्मोन के रूप में प्रमाणित किया। तो एथिलीन को उन्नीस सौ बासठ में प्रमाणित किया गया किस, किसके द्वारा? बर्ग के द्वारा। आइए हम देखेंगे अगला अब एब्सिसिक। एब्सिसिक के बारे में देखिए। एब्सिसिक की खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ से पैंसठ में कार्न्स तथा एडिकोट ने किया था, बाद में वेयरिंग ने की। ठीक, इसकी खोज में तीन लोगों का योगदान है, कार्न्स तथा एडिकोक ने किया और बाद में किसने किया? वेयरिंग ने। यह एक वृद्धि रोधक हार्मोन है। ठीक, तो वृद्धि रोधक हार्मोन कौन है? एबी एब्सिसिक। इसका संश्लेषण पत्तियों, तनों तथा बीजों में होता है। यह बीजों एवं कलियों को सुसुप्तावस्था में रखता है, पुष्पन में भी बाधक है, वाष्पोत्सर्जन को भी मंद कर देता है, पत्तियों के विगलन में मुख्य भूमिका निभाता है। कौन?